नमस्कार एंड स्वागत है सभी फैंटेसी प्लेयरों का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम कवर करेंगे वीवो Pro kabaddi सीजन नाइन का मैच नंबर ट्वेल्व, ठीक है। लेकिन वीडियो आपका पहला मैच का मिलेगा, मतलब पहला वीडियो है कबड्डी के बारे में। तो जो भी चीज़, जो मामूली छोटी मोटी चीज़ जो तो आप जानती हो, कबड्डी का कोर्ट कितना बाई कितना का होता है, ठीक है, डायमीटर, डायमेंशन और रूल्स एंड रेगुलेशन तो आपको पता ही होगा, क्योंकि आप कबड्डी को खेल रहे हो एज ए फैंटेसी प्लेयर, तो ये चीज़ तो आपको पता है। और ये इतनी मैटर भी नहीं करती, अपन को मैटर करता है अपने कॉम्बिनेशन पे और अपने कैप्टन वाइस कैप्टन से, और कौन सी टीम जीतेगी। अपन को सिर्फ तीन बातों से मतलब होता है। यदि तीन बातें अपने एक्यूरेट जाती है तो फैंटेसी में अपन बहुत ही अच्छा कर सकते हैं कबड्डी के अंदर, ठीक है। तो हम आज कवर करेंगे हरियाणा वर्सेस तमिल थलाइवास के बीच में मैच होने वाला है। मैच होगा साढ़े सात बजे आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो हम बिना आपका टाइम वेस्ट किए आते हैं मुद्दे पे। तो हम सबसे पहले कवर करते हैं हरियाणा स्टीलर्स को और दूसरी टीम आपके तमिल थलाइवास को। अब देखो, मैं आपको एक लॉजिकल चीज़ बताना चाहता हूँ। यदि आप कबड्डी में Grand League को विन करना चाहते हो ना, देखो कबड्डी के अंदर Grand League क्लेश होने के बहुत चांस होते हैं, और क्लेश कब नहीं होता मैं वो भी चीज़ बताऊँगा, और क्लेश कब होता है वो भी चीज़ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखो क्लेश जब होता है यदि आपकी टीम स्ट्रॉन्ग होती है। एग्जाम्पल लेते हैं, कल का मैच हुआ था जैसे कि मुंबई वर्सेज आपकी मुंबई और यूपी का, मतलब यू मुंबा और यूपी योद्धा के बीच में मैच हुआ था। तो उसमें 90% फैंटेसी प्लेयरों ने किसको फेवर किया था, यूपी योद्धा को। लेकिन जिसने यू मुंबा को फेवर करके टीम क्रिएट की ना, उन्होंने अच्छी खासी Grand League में अर्निंग कर ली। सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। अपन क्रिकेट के एनालिसिस में देखते हैं कि सेवन फोर का कॉम्बिनेशन रखते हैं ना, वैसा ही कबड्डी के अंदर भी अपन को पाँच दो का कॉम्बिनेशन रखना चाहिए। लेकिन maximum eighty percent fantasy player combination लेके आते हैं फोर और थ्री का। मैक्सिमम वो जो, जो भी टीम को जिताना चाहते हैं ना उसके चार प्लेयर ले लेते हैं, और जो टीम को वो हराना चाहते हैं ना उसके तीन प्लेयर पिक करके टीम क्रिएट करते हैं। हालांकि एंड ऑफ द मैच आपको क्या पता चलता है, जब आप ड्रीम टीम फाइंड करते हो ना तो 80% रिजल्ट अपन को ऐसा मिलता है कि पांच प्लेयर रहते हैं जो टीम जीतती है और दो ही प्लेयर रहते हैं जो टीम हारती है। कारण क्या होता है, उसका कारण ये बताता हूँ, जो ऑल आउट के पॉइंट होते हैं ना वो उसमें भी एडिशन होता है हर एक प्लेयर का विनिंग टीम के लिए, तो वो एक बेनिफिशियल पॉइंट होता है जो टीम जीतती है उसके लिए। जितने ऑल आउट देंगे ना उतना उनको प्लस होगा। एक ऑल आउट के आठ पॉइंट मिलते हैं ईच प्लेयर को। तो आप चीज़ समझ सकते हो ना, पाँच प्लेयर खेलते हैं चालीस पॉइंट का फ़र्क आ जाता है। और कबड्डी के अंदर है ना एक पॉइंट का भी अंतराल होना तो बहुत ही बड़ी चीज़ होती है, क्लेश होने के चांस है ना। तो वही चीज़ मैं बताना चाह रहा हूँ कि कबड्डी में आपको Grand League जीतनी है ना, तो जिस टीम को फेवर करो उस टीम को जनता कम फॉलो कर रही है उसको। जैसे कल का मैच होता ना, ऐसे मैच बहुत सारे हैं कि कबड्डी का मैच, ये लीग बहुत लंबी चलने वाली है आपके लिए। मैं आपके लिए जैसे ही वर्ल्ड कप आएगा तो आपको क्रिकेट का एनालिसिस वीडियो मिलेगा, लेकिन कैसे भी करके आपके लिए मैं कबड्डी का हर एक वीडियो अपलोड करूँगा। ये पहला वीडियो होगा तो इसमें आपका टाइम कंज्यूम होगा, लेकिन जब से सेकंड वीडियो आएगा ना कबड्डी का, तो उसके अंदर सिर्फ आऊँगा, डाटा एनालाइज दूंगा, मतलब कैसे करना, किसको पिक करना है, राइट कॉर्नर कौन है, लेफ्ट कॉर्नर कौन है, कवर के अंदर जो बीच में प्लेयर है वो कौन खेलते हैं, वो हर एक चीज़ मैं बताऊँगा, और किसको लेना है किसको नहीं लेना वो चीज़ आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये चीज़ मेरे सबसे आपको सभी को समझ में आ चुकी है। हम बात कर लेते हैं हरियाणा की। तो हरियाणा में देखो सबसे पहले कबड्डी के अंदर देखते हैं कॉर्नर कौन खेलते हैं। तो हरियाणा के दो कॉर्नर हैं। लेफ्ट कॉर्नर तो आपके जोगिंदर नरवाल है, जो कि बहुत पुराने प्लेयर हैं। और मैं बता देता हूँ कबड्डी के अंदर जितना प्लेयर पुराना होता है ना उतने कम चांस होते हैं चलने के, और जितना प्लेयर नया होता है, जितना यंग बंदा होता है ना कबड्डी के अंदर, वो बंदा बहुत ही अच्छा करता है ना। जैसे कि एम हुड्डा हो गई, इनका सिलेक्शन परसेंटेज ना के बराबर है, ठीक है ना। मैं आपको चीज़ बताऊँ, इनका सिलेक्शन परसेंट ना के बराबर है और ये अच्छा कर सकते हैं आज के मैच में। अब मैं क्यों कह रहा हूँ, कल दिल्ली का मैच हुआ था जहाँ पे नवीन कुमार को तो सभी ट्राई कर रहे थे, ठीक है, लेकिन जो मंजीत थे है ना, जिन्होंने 122 पॉइंट दिए थे, उनका सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ 6% सिलेक्शन था। तो वही चीज़ मैं कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि मंजीत एक नए प्लेयर थे, उन मतलब कि यंग प्लेयर थे, एकदम तंदुरुस्त प्लेयर थे, किसी को नहीं पता कैसा खेलते हैं, नहीं भाई नया प्लेयर है हम नहीं जानते कैसा खेलते हैं। नवीन कुमार दूसरा सीजन है, वो भी यंग प्लेयर है, लेकिन उन्होंने मंजीत ने भी अच्छा किया था और नवीन ने अच्छा किया था। वही चीज़ मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। देखो जोगिंदर नरवाल पुराना खिलाड़ी है, एम हुड्डा नया खिलाड़ी है। यदि आप दोनों का सिलेक्शन परसेंट कम है, आप एम हुड्डा के साथ में जा सकते हो। और दूसरा रेडर है आपके मंजीत रेडर करेंगे और मिट्टू महेंद्र। देखो मिट्टू महेंद्र की बात, एम महेंद्र की बात करूं तो ये जब मंजीत आपके आउट हो जाता है ना, तब आपके महेंद्र बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिखा सकते हैं। जब लास्ट ईयर में विकास कंडोला फ्लॉप होते थे हरियाणा स्टीलर्स की तरफ से, तो मिट्टू महेंद्र ही हर रेड में पॉइंट लेके आते थे, ये बात सबको पता है। लेकिन आज के मैच में इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ही कम है, ठीक है। जनता चार प्लेयर हरियाणा के ले रही है, लेकिन हरियाणा के चार प्लेयर में से दो प्लेयर लो सिलेक्शन आएंगे, दो प्लेयर हाई सिलेक्शन आएंगे। तो वही चीज़ मैं बता रहा हूँ, दो हाई सिलेक्शन प्लेयर कौन होंगे आपके, एक तो होंगे मंजीत होंगे, एक आप होंगे जयदीप होंगे, ठीक है, जय कुलदीप है ना, जयदीप कुलदीप उनका पूरा नाम है। और दो लो सिलेक्शन प्लेयर कौन हो सकते हैं, एम हुड्डा हो सकते हैं और मिट्टू महेंद्र हो सकते हैं। तो वही चीज़ मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ आपको, लो सिलेक्शन प्लेयर पे फोकस करना है कबड्डी के अंदर। और कवर कौन खेलते हैं हरियाणा के अंदर, कवर खेलते हैं जयदीप और मोहित। जयदीप खेलते हैं लेफ्ट कवर और मोहित खेलते हैं राइट कवर। अब सिंपल सा चीज़ है, देखो यदि राइट रेडर आएगा ना तो उनका लेफ्ट लेफ्ट कवर चलेगा। ओपोनेंट मतलब जैसे कि राइट रेडर है तो लेफ्ट कॉर्नर चलेगा, लेफ्ट कवर चलेगा। यदि लेफ्ट रेडर है तो राइट कॉर्नर और राइट कवर चलेगा। सिंपल सा लॉजिक है, आप उसको फॉलो कर सकते हो। यदि आप लेफ्ट लेफ्ट रेडर को ट्राई कर रहे हो तो राइट कॉर्नर और राइट कॉर्नर को ले पिक कर सकते हो, ठीक है ना। ये चीज़ सारी हम बात हो गई अपनी हरियाणा की तरफ से। और बात करते हैं तमिल थलाइवास की, तो सागर करेंगे राइट कॉर्नर और सौरभ गुलिया करेंगे, सॉरी साहिल गुलिया करेंगे आपके लेफ्ट कॉर्नर। और कवर कौन संभालें, कवर सलाम में आपके एम अभिषेक और मोहित। अब देखो सागर बहुत ही अच्छे कॉर्नर है, जो डाइव लगाते हैं, यदि मंजीत को ये आउट कर सकते हैं, बहुत बार आउट भी किया है, मतलब मंजीत लास्ट साल तो इनके साथ में खेले थे, सागर के साथ में खेले थे, क्योंकि तमिल में खेले थे, खेले थे पहले मंजीत, जो कि आज के मैच में हरियाणा की तरफ से खेलेंगे। तो सागर को उनकी वीकनेस ज़रूर पता होगी कि मंजीत कहाँ पे फंसेंगे कहाँ पे नहीं फंसेंगे। तो मैं यही कह रहा हूँ, जब मंजीत फ्लॉप होंगे ना हरियाणा की तरफ से और नितिन राहुल फ्लॉप होंगे, तब आपके मिट्टू महेंद्र चलेंगे। कहने का मतलब ये है मेरा। तो सागर किसको आउट कर सकते हैं, सागर आउट कर सकते हैं आपके मनदीप को आउट, मंजीत को आउट कर सकते हैं, जो कि राइट कॉर्नर खेलेंगे और आपके मंजीत लेफ्ट रेडर है, सिंपल सा लॉजिक है। और सौरभ गुलिया लेफ्ट कॉर्नर है, इनका सिलेक्शन परसेंटेज हाई है, आप इनको ड्रॉप करना चाहते हो तो ड्रॉप कर सकते हो। कवर संभाल लेंगे आपके अभिषेक और मोहित, दोनों बेस्ट कवर है, आप दोनों में से एक कवर को ट्राई करो, दोनों कवर को कभी ट्राई मत करना। यदि हरियाणा की तरफ से ट्राई कर रहे हो तो मोहित और जयदीप में से एक को ट्राई करो, दोनों को ट्राई मत करो। और इनमें से आप दो को ट्राई कर रहे हो ना, मोहित और अभिषेक दोनों में से एक को ट्राई करो, दोनों दोनों कवर कभी नहीं चलते, दोनों में से एक कवर ही चलता है और दो कॉर्नर चलते हैं। यदि आप कॉर्नर को ड्रॉप कर रहे हो ना, तब आप कवर को चलाओ, सिंपल सा लॉजिक है। इसलिए मैंने हर एक प्लेयर के आगे उनकी पोजीशन लिखी है, कौन सा प्लेयर किस पोजीशन में खेलता है, ठीक है। एन होशियार की बात करें जो कि ऑलराउंडर सेक्शन में ये बहुत ही अच्छा है, मतलब युवा कबड्डी लीग में इन्होंने बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई थी और आज के मैच में भी अच्छी कर सकते हैं, है ना। और दूसरे आपके देखो मोस्ट पॉपुलर रेडर है आपके पवन शेरावत, जो कि लास्ट मैच में उनकी इंजरी हो गई थी। और जहाँ तक मेरे को लगता है ना, एक बार रेडर की इंजरी हो जाए ना तो कम से कम वो तीन चार प्लेयर के बाद में ही खेलते हैं। यदि हेवी इंजरी है तो वो आधे सीजन के बाद में ही खेलते हैं। मेरे को जहाँ तक लगता है आज पवन शेरावत नहीं खेलेंगे, क्योंकि ये स्टार्टिंग फेज मैच है, तो यहाँ पे ना कोच ना ऐसे मतलब रिस्क नहीं लेना चाहेंगे पवन शेरावत पे, तो इनकी जल इनकी जगह ना एच सिंह खेल सकते हैं, हिमांशु सिंह है ना, ये खेल सकते हैं, आप उनको ट्राई कर सकते हो, वो भी अच्छे रेडर हैं। कैप्टन एंड वाइस कैप्टन की बात करूंगा तो सबसे पहले मेरी प्रेडिक्शन सुन लो। आज का मैच मेरे हिसाब से हरियाणा मैच जीतेगी, ठीक है। और हरियाणा के पांच प्लेयर रहेंगे और तमिल के दो प्लेयर रहेंगे, जहाँ तक मेरे को लगता है, मेरी प्रेडिक्शन है। यदि आप तमिल थलाइवास को जिताना चाहते हो तो आप तमिल थलाइवास के पांच प्लेयर ले लो और दो प्लेयर ले लो आप हरियाणा के। अब देखो सिंपल सा लॉजिक है, यदि आपको Grand League में विन करना है ना तो ये कंसिस्टेंसी आपको हर एक मैच में अप्लाई करनी होगी। ऐसा नहीं है कि आज के मैच में हरियाणा मैच हार जाती है और जैसे ही नेक्स्ट मैच होता है उसके अंदर आप ना जितना ही आपने एनालाइज किया वो सारा का सारा बदल दो, वो गलत होगा। Grand League के अंदर आपको एक ही चीज़ पे टिका रहना होगा, तभी आप Grand League को विन कर सकते हो, क्योंकि Grand League में मनी आता है तो ग्रैंड आता है, नहीं तो कुछ नहीं आता। सिंपल सा लॉजिक है। चालीस लगाओगे तो अच्छा खासा पैसा आएगा, नहीं फिर चालीस भी चला जाएगा, ठीक है।
बात करते हैं कैप्टन की, तो मेरे कैप्टन रहेंगे जयदीप एम हुडा, जिनका सिलेक्शन परसेंट कितना है, सिर्फ और सिर्फ दस परसेंट सिलेक्शन है, उनको आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो। और मंजीत को आप कैप्टन ट्राई कर सकते हो। वो वाइस कैप्टन में आपके जयदीप रहेंगे और वाइस कैप्टन मिट्ठू महेंद्र, जिनका सिलेक्शन परसेंट ना के बराबर है। बाई चांस देखो मैं बता रहा हूँ, बाई चांस आपके मंजीत अच्छा नहीं करे और मिट्ठू महेंद्र अच्छा कर जाए तो आपके लिए अच्छी चॉइस हो सकती है, क्योंकि उनका सिलेक्शन परसेंटेज कम है और मंजीत आपके सेफ पिक रह सकते हैं एज ए वाइस कैप्टन, ठीक है। कॉम्बिनेशन की बात करें तो फोर डिफेंडर, वन ऑलराउंडर और टू रेडर के साथ में आप जा सकते हो आज के मैच के लिए। यदि देखो आठ और लाइनअप आने के बाद में आप चेक कर लेना, यदि आठ या और सात डिफेंडर खेलते हैं तो आपको चार ही डिफेंडर रखने। और यदि अपनी जो प्लेइंग इलेवन है, प्लेइंग सेवन है सॉरी दोनों टीम की, यहाँ पे कोई बदलाव होता है ना, यदि आप एनालाइज मतलब इस डिफेंडर सेक्शन में जाके देखते हो कि भाई नहीं यहाँ पे सिर्फ छः डिफेंडर खेल रहे हैं, तो आप तीन डिफेंडर के साथ में जा सकते हो। लेकिन आपको नाइन्टी परसेंट यही कॉम्बिनेशन ट्राई करना है, फोर वन टू का सिंगल कॉम्बिनेशन है, एक ही कॉम्बिनेशन ट्राई करना है। पार्टीशन की बात करें तो पांच प्लेयर हरियाणा के, दो प्लेयर तमिल तलावास के मैंने आपको बात कह दी है। और बात करता हूँ स्मॉल लीग की। कबड्डी के अंदर पहले मैच सारे हो चुके हैं, मतलब कि हर टीम ने अपना एक एक मैच खेल लिया है। तो हम अब स्टार्ट करते हैं स्मॉल लीग की बातें। तो ये टीम है आप स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैंने पवन शेरावत को नहीं लिया है, मेरे को जहाँ तक लगता है तो पवन शेरावत है ना नहीं खेलेंगे, तो उनके दूसरे रेडर कौन है, अजिंक्य पवार, ठीक है ना। तो जैसे ही पता चलता है कि पवन शेरावत नहीं खेलते हैं तो अजिंक्य पवार का सिलेक्शन परसेंटेज बढ़ जाएगा और जो दूसरे रेडर खेलेंगे हिमांशु सिंह, उनका सिलेक्शन परसेंटेज गिर जाएगा। तो वहाँ पे आपके एन होशियार और हिमांशु हिमांशु सिंह अच्छा कर सकते हैं और अजिंक्य पवार भी अच्छे रेडर हैं। जब आप इनको फेवर कर रहे हो तमिल की टीम में, तभी आप इनको पिक करना as a captain and vice captain, ठीक है। ये तो अपनी होगी नोट्स के बातें। और फटाफट टीम क्रिएट करते हैं और आपके साथ में शेयर करते हैं। ये स्मॉल लीग की टीम है, यदि प्लेइंग प्लेइंग सेवन में कोई चेंज ना होए तो आप इस टीम के साथ में स्मॉल लीग में थ्री मेंबर और फोर मेंबर के साथ में आप जा सकते हो। तो हम आ गए अपने software के अंदर और टीम क्रिएट करते हैं। यहाँ पे देखो कबड्डी के अंदर आपको प्राइम टीम मिल रही है, मतलब कि आपके हंड्रेड रुपीज़ रखते हैं पर मंथ के, है ना। आप डिवाइड करके देख लो पर डे के आपके कितना चार्ज होता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे बुक टीम पे जाके आप टीम को बुक कर सकते हो। यहाँ पे देखो मैं बुक कर रहा हूँ, मेरे को चाहिए सिर्फ तीन टीम, तो मैंने यहाँ पे जाके टीम को बुक कर दिया है। जैसे ही टीम अपलोड होती है प्राइम टीम्स, मेरे को मेरी तीन टीम मिल जाएगी, मैं उन टीम को ज्वाइन करके खेल सकता हूँ। वैसे ही आप कर सकते हो, आप, आप यदि आपको एनालाइज मतलब कि प्लेयर का पता नहीं है, नई प्लेयर हैं कि मैं नहीं जानता कबड्डी के बारे में, तो आप है ना प्राइम टीम को बुक कर सकते हो। और हंड्रेड चार्ज है पर मंथ के, आप डिवाइड करके देख लो पर डे का कितना पड़ता है, ठीक है। और बात करते हैं अपने प्लेइंग सेवन की।
मोहित, अभिषेक, नरवाल, हुड्डा और आपके मोहित, आठ डिफेंडर है, ठीक है, रावल, होशियार। अब देखो मैंने कहा था पवन शेरावत नहीं खेलते हैं तो हिमांशु, एक तो ये हिमांशु है, ठीक है, और एक यहाँ पे कौन है, अजिंक्य पवार, मिट्टू महेंद्र, और यहाँ पे एक देखो एच वीरेंद्र है ना, ये हिमांशु सिंह वीरेंद्र है, तो एच सिंह है ना, एच एच वीरेंद्र सिंह, तो इनका पूरा नाम यही है, तो आप इनको पिक कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे हिमांशु जो भी खेले आप उनके साथ में जा सकते हो। मेरे को लगता है यहाँ तक ये इनके साथ में जा सकते हैं। हम आते अपने एडवांस सेक्शन का यूज करेंगे। इसके अंदर फिक्स प्लेयर की बात करें, आप प्लेयर को किसी को फिक्स मत करो। कैप्टन की बात करें तो जय कुलदीप, ठीक है, और आपके एम हुडा और मंजीत को आप कैप्टन करो, वाइस कैप्टन करो मंजीत को, मिट्ठू महेंद्र को, और यहाँ पे सागर को, सागर सॉरी, यहाँ पे जय कुलदीप का वाइस कैप्टन कर सकते हो। फाइव कैप मैंने कहा था कॉम्बिनेशन पार्टीशन की बात करें तो फाइव प्लेयर आपके हरियाणा के साइड से, दो प्लेयर तमिल की तरफ से, ठीक है। और क्रेडिट रेंज की बात करें तो ये ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगी according to grand league section, ठीक है। फोर वन टू का अपना कॉम्बिनेशन रहेगा और नंबर ऑफ टीम अपन टेन टीम क्रिएट करेंगे। ये देखो सारी की सारी टीम आपको हरियाणा के फेवर में मिलेगी। यदि आप ना तमिल के फेवर में बनाना चाहते हो ना तो तमिल तमिल थलाइवास के पाँच प्लेयर ले लो और दो प्लेयर ले लो हरियाणा के, और टीम क्रिएट करो Grand League के लिए। स्मॉल लीग के लिए है ना आप फोर थ्री के फोर थ्री के साथ में जा सकते हो, लेकिन Grand League के लिए पाँच दो के साथ में जाओ। मैं कह सकता हूँ दावे के साथ में कह सकता हूँ आप Grand League श्योरली विन करोगे। तीन दिन के अंदर अंदर आप Grand League विन करोगे। मैं आपको कबड्डी सेक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। और अभी हम बता देते हैं, ये तो अपनी नोट्स की बातें हो गई, वीडियो अपने अच्छा सा कवर कर लिया है और टीम भी अपने क्रिएट कर ली है। ये पहला वीडियो तो अपना टाइम कंज्यूम हो चुका है, लेकिन जैसे ही अपने अगले वीडियो मिलेंगे उसके अंदर सिर्फ छः मिनट में आपको ना सारा डाटा मिल जाएगा, ठीक है। तो हम आते हैं अपने विनिंग में, आपको विनिंग बता देते हैं। अब ये देखो यहाँ पे हमारी विनिंग की मैं बात कर लेता हूँ। जैसे कबड्डी स्टार्ट हुई थी हमने प्राइम स्टार्ट कर दिया था। यहाँ पे सिर्फ देखो, यहाँ पे देखो लिखा हुआ ना pro kabaddi hundred rupees for thirty days, ठीक है। जो भी इंटरेस्ट इंटरेस्टेड है वो आप यहाँ पे आ सकते हो। और पहले से आपने प्राइम पैकेज ले रखा है तो आपको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपको सिर्फ टीम फिक्स करनी है और ज्वाइन करना है। लेकिन जो फैंटेसी प्लेयर कबड्डी के बारे में बहुत अच्छा जानते हैं वो आप खुद भी टीम बना सकते हो, ठीक है। तो हम विनिंग की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखो कबड्डी की बात करूँगा मैं, किसी की बात नहीं करूँगा। यहाँ पे देखो फर्स्ट प्राइस देखो थ्री नाइन्टी नाइन का कॉन्टेस्ट ज्वाइन किया था हमारे मेंबर्स ने, और फर्स्ट प्राइज वन लाख उन्होंने विन किया था और ये विनिंग है। यहाँ पे कोई नहीं है, सिंपल सा चीज़ है, मैं ये बता रहा हूँ। ये एक मैच होता और ये एक मैच होता है। यहाँ पे देखो कल का मैच जहाँ पे धुल ने अच्छा किया था और मंजीत ने भी अच्छा किया था। मैंने कहा था ना मंजीत का सिलेक्शन परसेंट सिर्फ और सिक्स छः परसेंट था। यहाँ पे भी देखो नौ सौ बत्तीस के साथ में इन्होंने मिनी Grand League में फिफ्टी फाइव थाउजेंड इन्होंने विन किया है। ये टीम हमने शेयर की थी, ये हमने हमारी software की टीम है, इससे पहले भी हमारी एक टीम थी नाइन फोर थ्री की, वो टीम हमारे मेंबर्स ने ज्वाइन नहीं की थी। तो मैं रिक्वेस्ट यही करता हूँ कि जो भी प्राइम मेंबर्स हैं वो यदि कितनी भी टीम फिक्स करो, ये आप पे डिपेंड करता है आपके पास कितना मनी है, ठीक है ना। जितनी भी फिक्स करो आप सारी की सारी टीम को ज्वाइन करो उस और उस टीम के अंदर कोई भी बदलाव ना करे, तभी आप विन कर सकते हो। बाई चांस जो टीम आपको मिल रही है आप उसमें बदलाव कर देते हैं और हमको लास्ट में यही पता चलता है कि जो टीम आपको मिली वही Grand League में विन करी, तो वो आपके लिए लॉस होने का कारण बन सकता है। तो आपको ये चीज़ फोकस करनी है। और telegram की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ये एनालाइज आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। और आने वाले समय में वुमेंस के बिग बैश लीग आ रही है, वर्ल्ड कप आ रहा है और अपनी Pro kabaddi लीग भी चल रही है, तो सारी चीज़ मैं कवर करूँगा जितनी मेरी कोशिश होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।